नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका Talk with Punit चैनल में। दोस्तों, आज के इस नोटिफिकेशन में मैं आपको बताने वाला हूं THDC नई भर्ती 2020 के बारे में। THDC India limited के अंदर एग्जीक्यूटिव ट्रेनी के पदों पर भर्ती आई है। सैलरी होगी पचास हज़ार रुपये पर मंथ। साथ ही किसी भी स्टेट से कोई भी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकता है। फॉर्म के भरने की लास्ट डेट 30 जून 2020 है। तो इसी के बारे में आज मैं आपको दूंगा सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप। तो दोस्तों, वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल Talk with Punit पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, ताकि जितनी भी गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशन होते हैं वो सभी आपको मिलते रहें। मैं रोज़ाना आपके लिए डेली गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशंस लाता रहता हूं। तो किसी भी प्रकार की नोटिफिकेशन को पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमारे टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सअप ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Tehri hydro development corporation limited भर्ती 2020 के बारे में। सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब की कैटेगरी में यह वैकेंसी आती है और अभी हाल ही में इसके नोटिफिकेशन को रिलीज़ किया गया है, जिसके अंदर एग्जीक्यूटिव ट्रेनी के पदों पर भर्ती होने वाली है। सैलरी आपको यहाँ पर मिलेगा पचास हज़ार रुपये पर मंथ। किसी भी स्टेट से कोई भी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकता है। टोटल वैकेंसी यहाँ पर चौदह है। तो दोस्तों, वैकेंसी कम है लेकिन सैलरी आपको यहाँ पे पचास हज़ार रुपये पर मंथ ही मिलेगा। अकॉर्डिंग टू ऑफिशियल नोटिफिकेशन साफ साफ ये चीज़ लिखा हुआ है। बात करें अगर हम यहाँ पे जॉब लोकेशन के बारे में तो दोस्तों ऑल ओवर इंडिया आपकी पोस्टिंग होगी, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। और अगर हम बात करें इसके एप्लीकेशन डेट के बारे में तो दोस्तों अभी हाल ही में इसके नोटिफिकेशन को रिलीज़ किया गया है। अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो पंद्रह जून के बाद आप इसके फॉर्म को भर सकते हैं और फॉर्म भरने की लास्ट डेट 30 जून 2020 है। अगर हम बात करें इसके एप्लीकेशन फ़ी के बारे में तो इसके एप्लीकेशन फ़ी पेमेंट करने की लास्ट डेट 2 जुलाई 2020 तक आप इसके एप्लीकेशन फ़ी को पेमेंट कर सकते हैं। बात करें अगर हम इसके ऑफिशियल वेबसाइट के बारे में तो दोस्तों T H D C dot co dot in इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। आप यहाँ पे जा करके इसकी सारी जानकारी को चेक कर सकते हैं। ये लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों बात करें अगर हम वैकेंसी के बारे में तो दोस्तों यहाँ पर टोटल चौदह वैकेंसी है। और अगर हम बात करें पोस्ट के अकॉर्डिंग तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एग्जीक्यूटिव ट्रेनिंग पर्सनल की जो वैकेंसी है टोटल दस सीटें हैं और एग्जीक्यूटिव ट्रेनिंग पब्लिक रिलेशन की यहाँ पर चार सीटें हैं। टोटल यहाँ पर चौदह वैकेंसी है। अगर हम बात करें सैलरी के बारे में तो यहाँ पर जो आपको सैलरी मिलता है वो पचास हज़ार रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिलेगा। ये ये चीज़ जानकारी जो है ये इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन में दिया हुआ है, आप जा करके चेक कर सकते हैं। अगर हम बात करें इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में तो दोस्तों यहाँ पर देखिए जो हमारी पर्सनल की वैकेंसी है एग्जीक्यूटिव ट्रेनिंग पर्सनल की, उसके लिए एमबीबीएस यहाँ पे मांगा हुआ है। अगर आपने एमबीबीएस किया हुआ है और आपका जो स्पेशलाइजेशन है वो आपका पर्सनल मैनेजमेंट में है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, आप इस फॉर्म को भर सकते हैं।
बात करें अगर हम पब्लिक रिलेशन के बारे में तो दोस्तों यहाँ पर अगर आपने डिग्री और डिप्लोमा इन पब्लिक रिलेशन किया हुआ है या फिर मास कम्युनिकेशन कर रखा है, जर्नलिज्म अगर आपने कर रखा है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही कुछ और भी कैंडिडेट्स हैं जो इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो अधिक जानकारी के लिए आप इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन को एक बार चेक कर लीजिएगा, लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बात करें अगर हम एज लिमिट के बारे में तो दोस्तों यहाँ पर मिनिमम 18 से लेकर के 30 साल तक के कैंडिडेट्स इस फॉर्म को भर सकते हैं। साथ ही कुछ अधिक उम्र वाले कैंडिडेट्स भी इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो एज लिमिट और रिलैक्सेशन के लिए आप इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन को चेक कर सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें इसके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में तो दोस्तों इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा वो आपका इंटरव्यू के बेस पर आपका सिलेक्शन होगा। साथ ही यहाँ पर आपके U G C N E T जून 2020 के मार्क्स को देखा जाएगा और फिर आपका एक इंटरव्यू कंडक्ट किया जाएगा। सिर्फ इंटरव्यू के बेस पर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। बात करें अगर हम मोड ऑफ एप्लीकेशन के बारे में तो इसके लिए आपको online application mode form fill करना होगा। फिल कैसे करना है वो सारा कुछ आज मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। बात करें एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में तो दोस्तों इसका जो एप्लीकेशन फ़ीस का जो जानकारी है वो आप इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन में चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं इसके इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो दोस्तों अभी जो वैकेंसी है इसके लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो 16 जून 15 जून के बाद आप इसके फॉर्म को भर सकते हैं। साथ ही फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है वो 30 जून 2020 है और इसके एप्लीकेशन फ़ी को पेमेंट करने की जो लास्ट डेट है वो 2 सात यानी कि 2 जुलाई तक आप इसके एप्लीकेशन फ़ी को पेमेंट कर सकते हैं शाम के 5 बजे तक। अब बात करते हैं कैसे अप्लाई करना है। तो दोस्तों अप्लाई करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने इसके सारे लिंक्स डाल दिए हैं, ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाल दिया है और अप्लाई नाउ का लिंक दे दिया है। जो भी कैंडिडेट्स अप्लाई करना चाहते हैं एक बार इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन को जरूर पढ़ लीजिएगा अच्छे से। कोई भी डाउट होगा तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई दे दूंगा, सोल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगा, लेकिन गलत फॉर्म नहीं फिल करना है, ठीक है दोस्तों। अगर कोई भी डाउट हो ना तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको सोल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगा। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक्स दे दिए हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, ताकि जितने भी गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशन होते हैं वो सभी आपको मिलते रहें। तो अभी के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, मैं फिर मिलूंगा एक नई वैकेंसी के साथ, एक नए नॉलेज के साथ। तो अभी के लिए गुड बाय, जय हिंद।